तो सबसे पहले आप सभी को जय हिंद। तो आज आप लोगों के लिए संदेशा आ गया है जो Indian army, territorial Indian army की तैयारी करते थे, बहुत दिन से बैठे थे, आशा लगाए कि भर्ती कब आएगी। मैं वीडियो बनाता था, मैं बताता था कि कभी भी हमको हार नहीं मानना है, ठीक है ना। आज नहीं कल जरूर आएगी भर्ती, एक ना एक दिन उसका अंत जरूर होता है। बहुत सारे यूट्यूबर भाई हमारे जो वीडियो बनाते थे कि भर्ती नहीं आएगी टेरिटोरियल इंडियन army, बहुत लोग ऐसा बताते कि अब आएगी, कल आएगी, कब आएगी, ठीक है ना, ऐसा बताते थे। बहुत लोग बताते कि भर्ती बंद ही कर दिया गया है। मैं जब भी वीडियो बनाया हूं आप लोगों को आशा के साथ बताया हूं, आशा दिलाया हूं, धैर्य रखना सिखाया हूं कि भर्ती आएगी, क्योंकि ये सेना है। सेना में जब कोई चीज, बहुत बड़ा चीज अपडेट होता है तो समय लगता है, ठीक है ना, सोच विचार के समय लगता है और उसको उस पे ध्यान देना पड़ता है। ऐसे किसी चीज को, किसी कानून को लागू सेना नहीं करती है, ठीक है ना, उसको परमिशन लेना पड़ता है, ठीक है ना, अपने ऊंचे बैठक से, मतलब जल थल वायु सभी सेना बैठते हैं एक साथ, इसके बाद उसकी मीटिंग होती है, ठीक है ना, मीटिंग के साथ उसका विचार विमर्श होता है, इसके बाद बताया जाता है कि अब इस पे हमको क्या करना है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को पहले ही बता दिया था, हेडक्वार्टर से मुझे कुछ बात पता चली थी कि सेना में कुछ बदलाव होने वाला है, कुछ अलग तरीके से कुछ काम दिया जाएगा सेना को, जो कि बाहर के लोग उसे नहीं कर पाते हैं, अन्य फोर्स वाले जो होते हैं उसे नहीं कर पाते, तो सेना को कार्य सौंपा जाएगा। आप लोग तो जानते होंगे, जब सब लोग हार जाते हैं तो काम सेना करती है, भारतीय सैनिक इंडियन army वो काम संभालती है और इसके बाद काम जाके पूरा होता है। मैं तो बेसिकली फोर व्हीलर में था, ड्राइव कर रहा था, ड्राइव कर रहा था सॉरी। तो मैं सोचा कि जब अपडेट मिल गया, हेडक्वार्टर से पता चल गया, तो क्यों ना हम अपने भाइयों को जो बेसब्री से दो से तीन साल टेरिटोरियल इंडियन army का इंतजार कर रहे थे, तो उनको कुछ बातें बताएं कि कब भर्ती आ रही, उनको खुशखबरी दें। तो खुशखबरी अब आप लोगों को मिलने वाली है। तो कौन-कौन मेरे चैनल पे नया है और कौन-कौन मेरे चैनल को देख रहा है लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना, ठीक है ना, ताकि अन्य कोई भी पोस्ट आए, कोई भी वैकेंसी आए तो मैं उसके बारे में आप लोगों को शेयर कर सकूं, क्योंकि एक दिन यही चैनल आप लोगों को वर्दी पहनाएगा, जरूर पहनाएगा, ठीक है ना। तो ये चैनल आप लोगों को बहुत आगे तक ले जा सकता है। तो अब बात करते हैं टेरिटोरियल इंडियन army की। टेरिटोरियल इंडियन army क्यों नहीं आ रही थी, किस लिए नहीं आ रही थी, क्या बहुत बड़ा उसमें अपडेट था, क्या बदलाव किया गया था, ठीक है ना। तो टेरिटोरियल इंडियन army इसलिए नहीं आ रही थी कि उसमें बहुत बड़ा अपडेट किया गया है। अब टेरिटोरियल इंडियन army करेगी गंगा सफाई अभियान, ठीक है ना। जो गंगा यमुना सरस्वती जो मैली हो रही हैं, जैसे बहुत लोग उसमें जो पाते हैं फेंक देते हैं। तो अब टेरिटोरियल इंडियन army, उससे क्या होता है, बीमारी होती है, बहुत ज्यादा बीमारी होती। तो वो कार्य अब टेरिटोरियल इंडियन army को सौंपा गया है। 50% जो टेरिटोरियल इंडियन army में भर्ती होंगे वो इस काम को करेंगे, बाकी अन्यथा और लोग अपना कार्य करेंगे। वो सेना डिसाइड करेगी कि किसको क्या करना है भर्ती के बाद, ट्रेनिंग के बाद। तो अब बताएं कि अब आने वाली कब है वैकेंसी। तो अभी तक जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पहली बात। और वैकेंसी के बारे में चलते हैं तो वैकेंसी आपकी स्टार्ट होगी 15 फरवरी से, हर जगह, ठीक है ना। हर जैसे पहले होगा फतेहपुर, ओ सॉरी फतेहगढ़ राजपूत रेजिमेंट में, करियप्पा ग्राउंड में आप लोगों का पहला वैकेंसी टेरिटोरियल इंडियन army का 15 फरवरी से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है ना। जो मेरे को खबर मिला है, जो मेरे भाई वहां ड्यूटी कर रहे हैं, ठीक है ना, वो मेरे को बताए हैं, ठीक है ना। अभी वो बात लीक नहीं किया गया है, ठीक है। लेकिन जो आशा करते थे कि वैकेंसी अब नहीं आएगी, एकदम थक हार के बैठ गए थे, तो उनके लिए मैं बता देना चाहता हूं, मेहनत आप रेडी हो जाओ, कमर कस लो, बेल्ट लगा लो, क्योंकि भर्ती बहुत जल्द आने वाली है। फिर ये मत कहना कि हमारी रनिंग नहीं निकली, क्योंकि टेरिटोरियल इंडियन army में होता है मेन रनिंग। उसमें जो बच्चे जाते हैं, जिसकी हाइट होती है वो भी जाते हैं, और जिसकी हाइट नहीं होती है वो भी जाते हैं, ठीक है ना। जिसका एज होता है वो भी जाते हैं, जिसका एज नहीं होता है वो भी जाते हैं, क्योंकि उसमें लिमिट है 45 साल तक, 18 से 45 साल तक। तो आप लोग पहले रनिंग पे ज्यादा से ज्यादा फोकस करना और 2 घंटे पढ़ाई पे भी ज्यादा फोकस करना कि भाई जाहिर सी बात है इतने दिन से वैकेंसी नहीं आई है तो एग्जाम टफ हो ही जाएगा, कंपटीशन बढ़ जाएगा। तो कंपटीशन बढ़ने के लिए आप एग्जाम पे ज्यादा से ज्यादा फोकस कर दीजिए, क्योंकि वैकेंसी तो आ गई है। तो अब हमें कमर कस लेना है, ठीक है ना। तो अब हमको रनिंग करना है। रनिंग जैसे बोलते हैं बेसिकली उसमें 6 मिनट का टाइम दिया जाता है, 5:45 का 6 मिनट दे देते हैं। लेकिन वहां पे कोई 6 मिनट नहीं देखता है, वहां पे देखता है कि पहला बंदा कितने टाइम के अंदर फर्स्ट ग्रुप में घुसा है। पहले बंदे के ऊपर डिपेंड किया जाता है कि कितना टाइम दिया जाएगा। अगर पहला बंदा 5 मिनट में घुसता है तो 15 मिनट टाइम दिया जाएगा, 5 मिनट 15 सेकंड, ठीक है ना। और अगर पहला बंदा 4:20 में ही अगर घुस जाता है तो समझ लो वैकेंसी क्लोज हो जाएगी 4:45 पे। 4:20 में घुसता है तो 4:45, 4:35, अगर 4:35 पे घुसता है तो 4:55, ऐसे क्लोज करेंगे। 15 से 20 सेकंड देते हैं जब वो पहला बंदा घुसता है, उस पर निर्धारित करते हैं। तो आप लोगों की रनिंग मजबूत होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए, ठीक है ना। तो अब <coughs> सॉरी, <coughs> अब आप लोगों को क्या करना है, रनिंग की तैयारी करनी है। दूसरी बात कि आप लोगों को करना है पढ़ाई पे ज्यादा फोकस करना, जैसे ज्यादा से ज्यादा। जैसे आप पढ़ाई करते हैं आधे घंटे एक घंटे करते हैं, तो आप लोग पढ़ाई पे ज्यादा से ज्यादा फोकस करते हैं। अब बात करते हैं कौन सी बुक इस्तेमाल करें, क्या करें। तो जैसे आप लूसेंट हो गया, ठीक है ना, बहुत लोग बोलते हैं राम सिंह यादव से कोई क्वेश्चन नहीं आता। मैं बोलता हूं भाई, मैं गारंटी के साथ आशा दिलाता हूं आपको, अगर मेजर डीसीए में भी पढ़ाया जाएगा तो राम सिंह की बुक पढ़ाई जाती है, राम सिंह यादव की। तो आप लोग जैसा मतलब आपको जैसा मन करे, ठीक है ना, जो कोचिंग ज्वाइन करें वहां रोजगार भी अंकित हो गए। बहुत सारे ऐसे जो न्यूज जो यूट्यूबर्स हैं जो ऑनलाइन क्लास चलाते हैं, तो आप लोग 100, 200, 250 रुपए देके वहां से ऑनलाइन क्लास ले सकते हैं और अपने सपने को साकार कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि रिटर्न तो निकल ही जाएगा, भर्ती कैसे निकाले। तो भर्ती को हमको क्या करना है, हमको जो मतलब रनिंग पे ज्यादा से ज्यादा फोकस करना है। खाने में हमको मूंग, मूंगफली, बादाम, ठीक है ना, पर डे हमको 250 चने तो चबाने हैं, मतलब 250 ग्राम चने चबाने हैं हमको, ठीक है ना। चने से क्या होता है, हमारा सांस नहीं फूलता है। और इसके बाद हम लोग जब रनिंग करके आते हैं, रनिंग करने के बाद डाइट खाने के बाद हमको करना क्या है, हमको 100 एक ढक्कन में सरसों का तेल, पेवर सरसों का तेल होता है जो घर का, उसको हमको पीना है। और जब सोने जाए तो सोने से पहले हमको पी लेना। उससे क्या तो होता है, जो हमारे सांसें फूलते हैं वो सांस नहीं फूलेंगे। तो ये सब बातें आपको बता दिया। तो 15 फरवरी तैयार हो जाओ, डोगरा रेजिमेंट में भी भर्ती लगेगी, फतेहगढ़ में लगेगी, ठीक है ना। इसके बाद आप लोगों को जबलपुर ग्रेनेडियर में भी भर्ती लगेगी। तो भर्ती ऐसे ऐसे स्टार्ट हो जाएगी। आपको रुड़की वीजी सेंटर में भर्ती लगेगी। तो सारी चीजें मैं बता दे रहा हूं, आप लोग कमर कस लो। अब भर्ती आ गई है तो देर किस बात का, सपने को साकार कर लो अपने भाई, सपने को साकार कर लो। तो चलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक। मिलेंगे आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छी सी वैकेंसी लाके। जय हिंद।